आहार में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है संतुलित आहार खाना, जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स भी हों, प्रोटीन्स भी हों, फैट्स भी हों, मिनरल्स भी हों, विटामिन्स भी हों और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी हों।
जी। जी।
हम जब ये संतुलित आहार लेंगे तो कोई भी बीमारी हमारे शरीर में नहीं आएगी। होता ये है कि असंतुलन होने के कारण जब इसका संतुलन बिगड़ता है तभी हम बीमार होते हैं। या तो प्रोटीन की कमी से तो प्रोटीन की बीमारियां होंगी हमको, या अगर हम ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स खाएंगे तो फिर डायबिटीज़ जैसी बीमारियां होंगी।
जी। कहते भी है ना कि balance is the you know fundamental of life.
hmm,
Balance, संतुलन जीवन में बहुत ज़रूरी है, तो हमारे खाने की थाली में भी बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है।
जी, तो किस तरह से संतुलन हम बनाएं?
देखिए, संतुलन की अगर बात करते हैं तो पांच चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट आती है। आहार, विचार, आहार, विचार, उसके बाद संस्कार, उसके बाद आचार और साथ ही साथ जो है व्यवहार।
जी। जी।
कहते हैं ये पांच चीज़ों का अगर संतुलन हो तो हम कभी भी बीमार नहीं होंगे। मतलब अच्छी फिजिकल एक्टिविटी, अच्छे थॉट्स, अच्छा खाना और अच्छी रिक्रिएशनल एक्टिविटी, खुश खुश रहने के लिए कुछ हम एक्टिविटीज़ करें और यही हमारा संस्कार बन जाता है, यही हमारी पर्सनालिटी बन जाती है।
हम्म, हम्म। जी। वाह!
तो आहार की अगर बात करें तो जिसमें पौष्टिक तत्व भरपूर मात्रा में हो और साथ ही साथ संतुलित मात्रा में हो, मतलब क्वांटिटी और उसकी जो गुणवत्ता है वो दोनों चीज़ों का इम्पोर्टेंस रखा जाता है।
ओके।
आहार की अगर बात करूं, दिनचर्या का सबसे पहला नियम आता है कि निर्धारित समय पर आहार लेना।
जी, बिल्कुल।
जब सुबह उठते हैं तो सुबह उठ के हम बेड टी लेते हैं। वो बेड टी नहीं होती है, वो बेड टी होती है। मतलब हाँ, बेड टी होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को सबसे पहले नुकसान पहुंचाएगी और एसिडिटी की प्रॉब्लम वहीं से ही चालू होती है।
बैड टी होती है। हम्म।
अगर हम सुबह उठ के अच्छा संतुलित पानी, मतलब यूं कहूं कि दो से तीन ग्लासेस अगर पानी लें तो जो टॉक्सिन शरीर के अंदर जमा थे या जो अनडाइजेस्टेड फूड शरीर के अंदर जमा था, जो मेटाबॉलिक एंड प्रोडक्ट्स बनते हैं, वो शरीर से बाहर निकलेंगे।
जी।
उसके बाद में आता है टी का टाइम, तो यहाँ पर हर्बल टी लेनी चाहिए। हर्बल टी में करना बहुत बहुत सिंपल है, ये सब चीज़ें फॉलो हम आसानी से घर पे कर सकते हैं।
जी।
करना क्या है, एक गिलास पानी लें, थोड़ा सा गुनगुना करें उसको, उसके अंदर अदरक को कूट के हम डाल दें, अदरक बॉयल हो जाएगी, पानी को गैस से उतार लें, उसके बाद में उसको छान लें।
जी।
छानने के बाद में एक लेमन और एक चम्मच शहद, ये मिला के सुबह की आपकी हर्बल टी बन जाएगी।
अच्छा, आजकल जिस तरह से कोरोना काल में कहा भी जा रहा है, सरकार भी कह रही है कि आयुष काढ़ा भी आप पी सकते हैं, वो काढ़ा आप घर पे भी बना सकते हैं। तो काफ़ी कुछ वैसा ही जिस तरह से आपने बनाया बताया कि अदरक हम डाल लें, उसमें अगर हम थोड़ी-सी काली मिर्च भी डाल लें, सौंठ अगर अदरक ना हो, तो इस तरह से भी हम एक काढ़ा बना के भी पी सकते हैं?
जी। हम्म। अलग, हाँ, उसमें उसमें क्या-क्या चीज़ें हमको डालनी है, जैसे आपने बताया, ये तो मैंने सिंपल वे में बताया कि किसी को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, नींबू पानी और शहद अदरक मिला के ये ले सकते हैं। ये नहीं तो आप हर्बल काढ़ा बना लें।
घर में काढ़ा बनाने का तरीका बहुत आसान है। काली मिर्च है, सौंफ है, तुलसी के पत्ते हैं, उसके बाद में दालचीनी है, गुड़ है, ये लौंग है अपना जो ये सारी चीज़ें अच्छे से बॉईल कर लें।
जी।
बॉईल करने के बाद इनको छान लें और गुनगुना करके सुबह की चाय की तरह आप पिएं, तो ये एक रोग प्रतिरोधक क्षमता आपकी बढ़ाता है।
जी, और सुनने में भले ही अजीब लगे, लेकिन जब ये काढ़ा आप अपने-अपने हिसाब से बना के पिएँगे तो स्वाद भी इसका बहुत अच्छा होता है। तो सुबह जो एक एनर्जी, ताज़गी की ज़रूरत होती है ना, वो कहीं न कहीं इस हर्बल टी जो कह रहे हैं डॉक्टर गुलाब, उससे ज़रूर आपको मिलेगी।
वो
जी।
अब जैसे ही हर्बल टी लिया तो ये हमको एक एनर्जाइजिंग इफेक्ट, एक रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए हमको एक अपॉर्चुनिटी मिली।
जी।
अब हमको क्या करना है, एक कोई सा भी जूस लेना है। जूस कौन सा होगा? विटामिन सी रिच होगा। विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट है तो कहीं ना कहीं बैक्टीरियाज को किल करने में, वायरस को किल करने में मददगार रहेगा। तो उसमें मौसमी का जूस ले सकते हैं, संतरे का रस ले सकते हैं, पाइनएप्पल का रस ले सकते हैं, चाहे तो आंवले का रस लें, चाहे तो हम नींबू पानी शहद जैसे हमने कंटिन्यू किया उसके ऑल्टरनेट में यहाँ पर हम ग्रीन जूस बना के लें, क्योंकि ग्रीन जूस डिटॉक्स डाइट का काम करता है।
हुँ, हुँ। अच्छा। जी।
ग्रीन जूस हरी सब्जियां जो हैं उनको हम मिक्स करके बनाते हैं, जैसे पालक हुआ, लौकी हुआ, उसके बाद टमाटर हुआ, आंवला हुआ, लेमन हुआ, इन सबको आप मिक्स करके ग्रीन जूस बनाएं। उसमें टेस्ट के लिए थोड़ा सा ब्लैक पेपर, काली मिर्ची का पाउडर ऊपर से डालें और चाहे तो थोड़ा सा सेंधा नमक डालें। ये जैसे ही आप ड्रिंक लेंगे तो आपके जो, जो बॉडी के अंदर, जो इंटेस्टाइन के अंदर जो टॉक्सिन्स जमा है, जो मल जमा है, वो मल त्याग करने में आपको कभी परेशानी नहीं होगी, कभी कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, क्योंकि 90% बीमारियां पेट से चालू होती हैं और डाइजेस्टिव सिस्टम अगर आपका वीक है तो वहां से बीमारियां चालू होंगी।
हुँ, हुँ। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
इसीलिए उसको स्वस्थ रखना है तो ग्रीन जूस का सेवन जरूर करें अपने दिनचर्या में।
जी, डॉक्टर गुलाब, चूँकि यहाँ पर आपने बात की जूस की या ग्रीन जूस की, तो मार्केट में भी बहुत सारे पैक्ड जूसेस अवेलेबल हैं और कई सारे लोग उनको लगता है कि जूस शायद घर में बनाने में समय ज़्यादा लगता है, मेहनत ज़्यादा लगती है, तो वो आसान उपाय कि वो packed ready to drink juice जो है वो ख़रीद लाते हैं। क्या वो एक अच्छा ऑप्शन है, हेल्दी ऑप्शन है या नहीं?
देखिए, प्राकृतिक चिकित्सा में कोई भी चीज़ प्राकृतिक लेंगे तो उसका अपना महत्व है। अप्राकृतिक ये नेचुरल जूसेस कहीं ना कहीं प्रिजर्वेटिव से इनकी शेल्फ लाइफ बढ़ाई जाती है, इनका इनका जो ड्यूरेशन है उसको लंबा किया जाता है कि आप ज़्यादा समय तक रख के ले सकते हैं।
जी। बिल्कुल। जी।
आप मान लीजिए घर में ही आप मौसमी का जूस निकाल के आप रखिए, आधे घंटे के बाद वो फर्मेंट होना चालू होगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर उसको आप 24 घंटे रख लीजिए तो वो आपके पीने के लायक नहीं होगा। पर यही चीज़ आप मार्केट से परचेस पैक्ड जूस में लेके आइए, उसको 15 दिन के बाद भी पियेंगे तो आपको आनंद आएगा पीने में। मतलब उसमें शुगरी कंटेंट ज़्यादा है उसको प्रिजर्व करने के लिए।
जी। ज़्यादा है।
इसीलिए प्राकृतिक चिकित्सा मतलब प्राकृतिक जीवन, प्राकृतिक जीवन मतलब सारी चीज़ें जो प्रकृति माँ ने हमें दी हैं उसको प्राकृतिक ढंग से ही हम लें, जीवित आहार लें। हम मृतक आहार लेते हैं। जीवित आहार मतलब जब तक उसको हाई टेम्परेचर पे हम कुक नहीं करते तब तक वो जीवित रहता है, मतलब उसमें लाइफ रहती है। तो मान लीजिए कि यहाँ पर सैलेड्स मैं बोलूँ कि आप मान लीजिए सैलेड्स लीजिए और उसी को ही बोलूँ आप स्टीम करके लीजिए, तो स्टीम करने में उसका पौष्टिक तत्व नष्ट होगा, पर जहाँ की अगर आप रॉ लेंगे तो उसका पौष्टिक तत्व भरपूर मात्रा में मिलेगा।
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल।
हम क्या करते हैं, कच्ची भिंडी अगर कोई खाएगा तो उसका टेस्ट उसको कच्ची भिंडी खाने में मिलेगा, पर उसको तल के, भुन के, डीप फ्राई करके फिर खाइए, आपको भिंडी का टेस्ट नहीं आएगा, आपको मसालों का टेस्ट आएगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल सही बात आपने कही।
तो इसीलिए प्राकृतिक आहार अगर लेंगे, प्राकृतिक ढंग से लेंगे, तो वो आपके दिनचर्या में लाइफ देगा और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएगा। फिर बात करते हैं ब्रेकफास्ट की। तो जैसे जूस लिया उसके साथ में हाई प्रोटीन डाइट चाहिए। यहाँ पर हाई प्रोटीन डाइट चाहिए तो हम सोचते हैं कि अंडे से ही मिलेगा, नहीं, हाई प्रोटीन डाइट आपको अंकुरित अनाज से भी मिलेगा।
जी। हम्म हम्म।
मूंग, मूंगफली, चने को आप स्प्राउट कर लीजिए। अगर जो बुजुर्ग लोग हैं जो चबा नहीं सकते हैं कच्चा, वो थोड़ा सा बॉइल्ड करके ले लें, तो हाई प्रोटीन डाइट आपको नाश्ते में मिल जाएगा।
बिल्कुल।
तो प्रोटीन का संतुलन मात्रा भी होगा, फाइबर भी आएगा। उसके बाद में बात आती है लंच की।
जी।
अब लंच हम सोचते हैं कि अगर पका हुआ भोजन समय नहीं मिलता कि दाल चावल खा लिए या रोटी सब्जी खा ली, वो हमारा आहार हो गया, पर उसमें पौष्टिक तत्व तो मिला ही नहीं।
हम्म हम्म।
पौष्टिक तत्व लेने के लिए आप हमेशा दो प्लेट्स रखिए अपने साथ में। एक सैलेड्स का प्लेट रखिए जिसमें खीरा हो, टमाटर हो, ऑनियन हो, मूली हो, ये अलग-अलग तरीके के आप सैलेड्स रखिए।
जी।
उसके बाद में एक प्लेट में जो आपकी पसंद का है, दाल चावल रोटी सब्जी, वो रखिए। पहले आप सैलेड्स खाइए। जब आप भरपूर मात्रा में फाइबर्स देंगे तो उससे पौष्टिक तत्व मिल गया।
जी।
आपका मन ललचाता है टेस्टी खाना खाने के लिए, इसीलिए आप मनपसंद खाना भी खा रहे हैं कि भाई मैंने पूरी तरह से ये कहते हैं प्राकृतिक चिकित्सा में ये खास फूस खाने वाला जो है ना चिकित्सा पद्धति है, हम ये कहते हैं वो नहीं है, ये तो ये तो जीवन जीने की कला है।
जी। बिल्कुल।
आप खुद सोचिए, जब वनवास मिला था श्री राम जी को तो वहां पर कहीं आपने रोटी पकाते हुए सीता मैया को नहीं देखा। वहां पर तो जो फल प्रकृति माँ ने दिए थे, जो रोटी वहां पर जो सब्जियां थीं, उन्हीं को ही वो खाते थे।
जी।
तो वहां पर आपको निर्णय आपको करना है कि लेना क्या है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर मुझे स्वस्थ होना है तो स्वस्थ आहार लेना है, अगर स्वस्थ नहीं रहना है, मन को केवल संतुष्ट करना है, तो फिर आप जो है अपनी मनपसंद का कोई भी आहार लीजिए, वो कहीं ना कहीं रोग प्रतिरोधक क्षमता को कम करेगा, आपकी प्रबल नहीं करेगा। प्रबल करने के लिए संतुलित आहार, यहाँ पर आपको कार्बोहाइड्रेट्स भी मिलेंगे, प्रोटीन्स भी मिलेंगे, फैट्स भी मिलेंगे और साथ ही साथ आपको न्यूट्रिएंट्स भी मिलेंगे।
जी। जी डॉक्टर गुलाब, चूंकि आपने कार्बोहाइड्रेट का जिक्र भी किया, आमतौर पर एक नोशन है कि अगर लंच कर रहे हैं तो पेट भरना चाहिए, और पेट भरना चाहिए मतलब ढेर सारी रोटी होनी चाहिए, ढेर सारा चावल होना चाहिए, सब्जी पर, दाल पर, सैलड पर उतना कई लोग जो है ध्यान नहीं देते।
हम्म।
हालांकि फिजिकल वर्क की जब बात आती है तो शायद हम उस तरह से नहीं कर पाते कि उस कार्ब्स को हम पचा पाएँ। तो क्या ये जो एक धारणा हमने बना ली है कि रोटियाँ खूब होनी चाहिए, माँ भी कहती है नहीं नहीं दो रोटी और खा लो, एक रोटी से कुछ नहीं होगा, थोड़ा सा चावल और ले लो, तो ये नोशन बदलना चाहिए?
हम्म। हम्म। देखिए, बहुत ज़रूरी है बदलना। क्या होता है जब हम पका हुआ आहार खाते हैं तो एक तो हमारी स्वाद इंद्रियाँ ब्रेन को इम्पल्स देती हैं कि भैया खाना बहुत स्वादिष्ट है, पेट भर के खाना है, फिर गरम-गरम रोटी आ जाए तो दो और ज़्यादा खा लेना है उसमें, भले फिर आपको गले तक खाना आ जाए और उसके बाद में आपको वॉक करना पड़े, भले आपको डिस्कम्फर्ट महसूस हो, पर खाना है।
हाँ। जी।
क्यों? स्वाद इंद्रियाँ इम्पल्स दे रही हैं ब्रेन को कि पेट अभी भरा नहीं है, उसको भरना है।
हम्म।
होता क्या है, जब हम पहला प्लेट सलाड्स का खाएंगे तो स्टमक स्ट्रेच रिसेप्टर्स जो स्टमक में है वो इम्पल्स देते हैं ब्रेन को, अरे भाई मैं भर रहा हूँ यहाँ पर।
हम्म। अच्छा।
फिर जाता है इम्पल्स मुंह में टेस्ट सेंसेशन के पास, बस ज़्यादा नहीं खाना है। और वही हमारा जो है संस्कार बनता है कि हम कम खाते हैं।
तो ये एक तरह का ट्रिक है जो हम अपनी बॉडी के साथ, अपनी इंद्रियों के साथ कर रहे हैं रादर।
ट्रिक, हाँ, तो जी, तो आपको स्ट्रेच रिसेप्टर्स जो है वो सलाद से आपने स्ट्रेच कर लिया, फिर आपने अपने मन को शांत करने के लिए आपने पका आहार भी ले लिया, तो उससे क्या होगा, आपको न्यूट्रिएंट भी मिल गया और साथ ही साथ आपका मन भी जो है वो संतुलित हो गया कि हाँ भैया मेरे को खाना मिल गया आज खाने के लिए।
जी। <laughs> बिल्कुल, तो ये तो लंच तक की हमने बात कर दी। अब लंच और डिनर के बीच में भी ना कई बार बहुत भूख लगती है और तला भुंजा बहुत खाते हैं, तो उसमें क्या करें?
हम्म। उसके लिए सबसे अच्छा है शाम के टाइम पे आप अगर देखिए एनर्जी डिमांड करता है, जब हम खा, लंच खा लेते हैं, लंच के बाद में जब एनर्जी डिप्राइव होती है हमारे शरीर से, तो हमको ऐसी लालसा होती है कि हम अब कुछ खाएं, तो उसमें हम बिस्किट ले लेंगे, मुरमुरे ले लेंगे, कुछ आप नमकीन ले लेंगे, ये खाते हैं, या कभी पकोड़े खा लिए चाय के साथ में बना के, तो वो लेना चालू कर देते हैं, जबकि ये गलत है।
जी। हम्म।
उस टाइम पे हमको क्या करना चाहिए, दो बाउल लेना चाहिए। एक तो आपको पपीते का बाउल लेना चाहिए जिसमें पपीता फल हो, और साथ ही साथ दूसरा आपके पास वो बाउल हो जिसमें कि आपकी पसंद के फ्रूट्स हों।
जी।
पसंद के फ्रूट्स मतलब यहाँ पर यूँ कह सकता हूँ एप्पल हो सकता है, पोमोग्रेनेट हो सकता है, अनार हो सकता है, साथ ही साथ चीकू हो सकता है, अलग वैरायटी के।
जी।
पपीता इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये लेग्जेटिव नेचर का है, परगेटिव नेचर का है, तो इसीलिए ये तो बहुत ज़रूरी है खाना, नहीं होगी।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी, डाइजेशन में हेल्प करेगा।
तो उस टाइम पे आप अगर फ्रूट्स का एक बंच लेंगे अपने साथ में तो आपको वो चीज़ महसूस नहीं होगी।
जी।
क्यों? क्योंकि देखिए ये तो घंटी बजने वाला सिस्टम है, सर्काडियन रिदम है हमारी बॉडी की।
जी।
शाम 12 बजे नहीं दिन में कि भूख लगना चालू होगी, 12 से 1 के बीच में अगर किसी का लंच खाने का टाइम है, किसी का 1 से 2:30 के बीच में है तो उस टाइम पे घंटी बजेगी।
हम्म, हम्म।
घंटी इसलिए बज रही है क्योंकि उस टाइम पे एसिड सिक्रेशन हो रहा है।
वैसे ही शाम को चार बजे या पाँच बजे का जो हमारा एक सर्काडियन रिदम जो सेट हो रखा है कि हमको उस टाइम पे कुछ ना कुछ चाहिए, तो आप फ्रूट्स ले लीजिए, वो आपकी गैस्ट्रिक फायर को सबसाइड करेगा, वो आपको हेल्प करेगा डाइजेशन में।
हम्म, हम्म। चाहिए।
और उसके साथ में आपको अगर एक जूस मिल जाता है उस टाइम पे रिच इन विटामिन सी, तो वो हमेशा आपको जो है भरपूर मात्रा में नरिशमेंट और इजी एनर्जी।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
मैं जूस क्यों प्रेफर कर रहा हूँ यहाँ पर, तुरंत आपको अगर एनर्जी चाहिए तो सप्लीमेंट जो है जूस बहुत सिंपल फॉर्म में करता है।
हाँ।
यहाँ पर एक उदाहरण देना चाहूँगा मैं।
बिल्कुल।
क्या होता है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, कभी भी दर्द है तो डॉक्टर के पास जाते हैं।
हम्म।
डॉक्टर हमको क्या करता है, पहले एक मेडिसिन देता है, बोलता है तीन दिन आप ये लेना मेडिसिन, इससे आपको आराम हो जाएगा।
जी।
उसका डोसेज भी कम है, तीन दिन लेते भी हैं पर आराम नहीं होता है। उसके बाद में डॉक्टर बोलता है अच्छा एक काम करते हैं, इंजेक्शन लगा देते हैं, तो डाइक्लोफेनेक का इंजेक्शन लगा देंगे, मतलब वो लिक्विड फॉर्म में देंगे, इंस्टेंट एब्जॉर्प्शन होगा ब्लड में और दर्द जो है एक हफ्ते पंद्रह दिन के लिए गायब हो जाएगा।
हाँ। बिल्कुल। जी।
जब हम कोई भी फ्रूट लेते हैं उसकी क्वांटिटी कितनी खा पाएंगे भाई, ढाई सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम, चार सौ ग्राम, मैक्सिमम पाँच सौ ग्राम।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म। हाँ।
पर एक जूस लेंगे तो हम कम से कम 500 से 1 लीटर यानी 1 केजी तक के फ्रूट्स का जूस बना के एक गिलास के बंच में हम ले सकते हैं। मतलब आपको भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशन मिल रहा है, तो वो आपको री एनर्जाइज कर देगा, आपके बॉडी में वीकनेस महसूस नहीं होने देगा, आपको भरपूर मात्रा में एनर्जी देगा, जिससे कि आपको ऐसा महसूस ही नहीं होगा कि मेरे को भूख लगी है।
बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म।
तो इसीलिए जूस बहुत ज़रूरी है,
बिल्कुल। जी, तो ये तो वो जो शाम की छोटी-छोटी भूख है उसका इलाज आपने बता दिया।
उसका इलाज है।
अब डिनर, क्योंकि डिनर तो हमको लगता है कि जो एक तो ऑफिस से जो लोग घर आते हैं उनको लगता है पूरे परिवार के साथ एक मील हम साथ में कर रहे हैं, तो डिनर जो है बहुत ही लैविश, बहुत ही इलैबोरेट होना चाहिए, लेकिन डिनर होना कैसा चाहिए?
देखिए क्या होता है, अक्सर रात के टाइम पे, डिनर के टाइम पे पार्टीज़ वगैरह में भी जाते हैं, वैसे भी कहीं ना कहीं हम सोचते हैं कि रात को तो अच्छा भोजन खाएं, पूरा दिन ऑफिस से करने के बाद तो कुछ चटपटा होना चाहिए और उसके साथ में गरिष्ठ भी होना चाहिए।
बिल्कुल।
पर प्राकृतिक चिकित्सा में बोलते हैं जब हम रात को गरिष्ठ भोजन करते हैं तो फिर हम जीवन भर स्वस्थ नहीं रह पाएंगे।
बिल्कुल।
इसीलिए रात का भोजन बहुत लाइट होना चाहिए और रात का भोजन जल्दी होना चाहिए।
हम्म।
अब मैं किसी को बोलूँगा सात से आठ के बीच में आप डिनर ख़त्म कर लीजिए, तो बोलेंगे डॉक्टर साहब क्या हो गया है आपको, रा, रात का भोजन तो रात को ही होगा ना, मतलब दस ग्यारह बजे होगा।
<laughs> बिल्कुल।
तो आप अगर तीन बजे सो रहे हैं रात को तो दस ग्यारह बजे खा लीजिए, क्योंकि तीन चार घंटे तो देने पड़ेंगे डाइजेशन के लिए।
बिल्कुल।
इसीलिए सात से आठ के बीच में अगर आप खाते हैं तो वो आपको क्या करेगा, समय मिलेगा डाइजेशन प्रक्रिया के लिए। सोने से पहले आपका खाना पूरी तरह से डाइजेस्ट हो जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना है, आपकी भूख उसी टाइम पे बढ़ाने के लिए आप वेजिटेबल सूप लीजिए।
अच्छा।
पहला एक बाउल आप सूप लीजिए जिसमें टमाटर का सूप हो या टमाटर लौकी का सूप हो, या इस कोरोना काल में अगर आप पालक और टमाटर का सूप लेंगे तो वो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएगा।
वो सूप ले लिया, या किसी दिन कॉर्न्स का सूप। अब ये इसमें पैकेट वाले सूप नहीं चलेंगे, इसमें घर के सूप बनाने हैं, क्योंकि वो मैंने पहले ही बता दिया आपको कि कोई भी पैकेट वाली चीज़ प्रिजर्वेटिव के साथ नहीं चाहिए, खतरनाक है।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। ज़्यादा खतरनाक है वो, फ़ायदा तो कम ही पहुँचाएगी, खतरनाक ज़रूर है वो शरीर के लिए।
तो अगर हम वो सूप लेंगे तो ये एपेटाइजर का काम करता है, मतलब आपको तैयार करता है कि ठीक है आपकी भूख को संतुलित रख के जो भी आहार देंगे मैं अच्छे से पचाऊंगा। और उसके बाद में आप लाइट फूड में वेजिटेबल खिचड़ी लीजिए, क्योंकि देखिए आपने सैलेड्स लिए, फ्रूट्स लिया, अब बारी आती है पके हुए भोजन की।
जी।
उसमें आप वेजिटेबल खिचड़ी लीजिए।
हम्म, हम्म।
अलग-अलग वेजिटेबल्स उस खिचड़ी में डाल के आप जब कुक करते हैं तो वो आपका मल्टी डोसेज हो जाता है आपका न्यूट्रिएंट्स का। जैसे मल्टीविटामिन की टेबलेट लेते हैं ना, तो ये Balanced Diet का मल्टी विटामिन डोसेज हो जाता है आपका।
जी, जी। अच्छा।
इसमें सब चीज़ें आ जाएंगे, आपके कार्बोहाइड्रेट्स भी आ जाएंगे, आप जब बनाएंगे तो उसमें फैट्स भी आ जाएंगे, उसमें सब्जियां डाली हैं तो फाइबर भी आ जाएंगे, मिनरल्स भी आ जाएंगे, और जो आयरन है वो आयरन आपको पालक के सूप में मिलेगा, तो आयरन जिंक इनकी भी कमी नहीं होगी, मैग्नीशियम फास्फोरस भी मिलेगा उससे।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
और ये आप रात को खिचड़ी या तो फिर ऑल्टरनेट में दलिया, वेजिटेबल दलिया, वेजिटेबल खिचड़ी रात के टाइम पे अगर लेंगे, इजी डाइजेस्टिव है, जल्दी डाइजेशन होगा और आपको नींद भी अच्छी आएगी।
जी।
बहुत लोग बोलते हैं गरिष्ठ भोजन नहीं हो तो रात को नींद अच्छी नहीं आती है। मैं बोलता हूँ किसी दिन आप कम खा के और उसके बाद में आप सो के देखिए, इतनी अच्छी गहरी नींद आएगी कि सुबह को आप एकदम फ्रेश उठेंगे।
बिल्कुल।
परिवर्तन करना है दिनचर्या में। मैंने कहा ना, आहार, व्यवहार, विचार, ये सब चीजें परिवर्तन करनी होंगी।
जी।
जब तक हम पांचों चीजों को परिवर्तन नहीं करेंगे तब तक वो संस्कार बनेगा नहीं, वो हमारी पर्सनालिटी बनेगी नहीं।
बिल्कुल।
हमारी पर्सनालिटी बननी है तो वो जैसा खाएंगे अन्न वैसा होगा मन, जैसा होगा मन वैसा होगा तन, जैसा होगा तन वैसा ही आपका जीवन होगा और यही आपकी दिनचर्या संतुलित में, संतुलित आहार से चलेगी।
मन और जैसा होगा मन वैसा होगा तन। बहुत अच्छी बात आपने डॉक्टर गुलाब कही। मैं ये भी जानना चाहूँगी, बार-बार आपने जिक्र किया कि हमारी जो इम्यूनिटी है, हमारी बॉडी का जो इम्यूनिटी सिस्टम है, जो हमारा रोग प्रतिरोधक क्षमता है, उसका मजबूत होना बहुत ज़रूरी है और ख़ासकर ये वो समय है जब तो हमें और ज़्यादा अपनी इम्यूनिटी पे वर्क करना है, हम सब कर ही रहे हैं। अच्छा, आपने बार-बार जिक्र विटामिन सी या सिट्रस फ्रूट्स या नींबू पानी का भी किया, कहीं ना कहीं वो भी हमारी इम्यूनिटी को बेहतर करता है।
हम्म।
तो चलते-चलते जो भी समय हमारा है उसमें हम इम्यूनिटी बूस्टर्स के तौर पे हम किन फूड आइटम्स को ले सकते हैं, उन्हें अपने आहार में शामिल कर सकते हैं, उस पर भी आपसे जानकारी ले लेंगे।
देखिए, इम्यूनिटी बूस्ट करने होता क्या है ना कि जिस बीमारी में जो भी पौष्टिक तत्व देंगे उस हिसाब से शरीर दवाई का काम करता है।
जी।
वैसे ही इम्यूनिटी को अगर अच्छे से बूस्टअप करना है तो एंटीऑक्सीडेंट्स होने चाहिए। एंटीऑक्सीडेंट्स रिच फूड जो है वो विटामिन सी है, जिसका जिक्र मैंने किया।
बिल्कुल।
अब यहाँ पर आपके पास एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल फूड भी होने चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं बैक्टीरिया का संक्रमण होगा या तो वायरस का, और वायरस का खास करके इस समय में।
जी, वायरस का।
तो बैक्टीरियाज का भी संक्रमण होता रहता है हमको, पर वो क्या है कि नलीफाइड हो जाता है, वो उनका इम्पैक्ट दिखता नहीं हमारी बॉडी में।
बिल्कुल। जी।
तो उसके लिए मैं यहाँ पर ये सजेस्ट करूँगा ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत अच्छा है और इसमें फ्लेक्स सीड्स जो होती हैं, जो अलसी है, उसका चूर्ण आप बना के रखें, पाउडर बना के रखें, एक स्पून एक गिलास पानी में मिक्स करके आप ये लें, ये आपको भरपूर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड देता है।
जी।
इसी के साथ साथ अखरोट है और साथ ही साथ एलमंड्स हैं, ये भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स को आपको देगा, विटामिन ई सप्लीमेंट भी करेगा। कहने का मतलब ये है कि आपको वायरल इन्फेक्शन से रोकने का, बैक्टीरिया से रोकने का और इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए सारे सब्सटेंस प्रकृति माँ ने हमको दिए हैं, केवल लेना है।
जी।
वैसे ही खास इस कोरोना काल में मैं एक चीज़ बहुत ही सटीक सजेस्ट करूंगा कि नीम के पत्ते आप ले लें। नीम में एंटीवायरल एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है।
जी।
नीम के चार पत्ते ले लें। सुबह के टाइम पे जैसे हम ब्रश करते हैं, पहले दातून करते थे हम, फिर दातून छोड़ के हमने ब्रश करना चालू किया।
जी।
मैं तो ये कहता हूँ चार पत्ते लेके उसको अच्छे से चबा लीजिए मुंह में। चबाने के बाद पाँच से दस मिनट तक आप वो चबा के मुंह में ही म्यूकस को रखिए, जो कि नीम का म्यूकस है, उसको आप बाद में दस मिनट के बाद फेंक दीजिए।
जी।
हल्दी का पानी ले लीजिए, चार या पाँच चुटकी आप हल्दी डाल दीजिए, एक गुनगुने पानी में वो ले लीजिए और उससे आप माउथ वॉश करिए।
जी।
जैसे ग्लिसरीन से आप माउथ वॉश करते हैं ना, वैसे ही आप हल्दी पानी से माउथ वॉश करिए।
अच्छा।
तो वायरस मतलब नीम जो है वो एंटीवायरल है, हल्दी जो है एंटीबैक्टीरियल है, ये दोनों आपको रोकेगा।
एंटीबैक्टीरियल है।
और संक्रमण होना भी होगा तो मुंह से होगा या नाक से होगा, नाक के म्यूकोसा से होगा, नेसल म्यूकोसा से होगा।
जी।
अब नेसल म्यूकोसा को कैसे प्रोटेक्ट करें, ये तो मैंने एंट्री बता दी मुंह के माध्यम से।
जी।
नाक से रोकने के लिए योग में बहुत अच्छी क्रिया है जलनेति। अगर जलनेति कोई करता है, नेसल इरिगेशन का काम करता है, मतलब आपके नेसल, नेसल कैविटी को पूरी तरह से क्लीन करके जो भी म्यूकस जमा हुआ है उसको बाहर निकालता है।
जी। जी।
इसी के साथ साथ बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है और बहुत लोगों ने ये फ़ायदा किया है, अलग-अलग हॉस्पिटल्स में ये प्रैक्टिस करवाया जा रहा है, Facial steam.
हम्म, हम्म। हम्म।
Facial steam जो है, अगर आप घर में दिन में तीन बार ले रहे हैं और पाँच-पाँच मिनट के लिए ले रहे हैं, उस टाइम पे आपको करना यह है, तुलसी के पत्ते उसके अंदर डाल दें या नीलगिरी का तेल डाल दें उसके अंदर दो या तीन ड्रॉप्स, और उसको अच्छे से स्टीम होने दें।
जी।
स्टीम इनहेलर के आजकल वो इक्विपमेंट्स भी आते हैं, इलेक्ट्रिक आते हैं, वो लगा दें, भगोने में पानी गर्म करके ये डाल के वो स्टीम आप लीजिए।
जी, बिल्कुल आते हैं, और नहीं तो घर पर भी एक भगोने में हम पानी गर्म करके जी।
चार या पांच बार आप नाक से सांस लीजिए, मुंह से छोड़िए, और चार या पांच बार मुंह से लीजिए, नाक से छोड़िए। ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन जो होता है वो नहीं होगा।
जी।
आपका वाइटल कैपेसिटी भी बढ़ेगा लंग्स का, साथ ही साथ आपको श्वास लेने में तकलीफ नहीं होगी। अब बात आती है इसमें एक फीवर का सिम्टम भी होता है, बुखार भी।
जी बिल्कुल। कुल मिलाकर यहाँ हमने देखा कि डॉक्टर गुलाब ने बहुत अच्छे से हमको बताया कि किस तरह से आहार को संतुलित रखकर सही समय पर सही तरीके से खान पान करके और दूसरी तरफ से किस तरह से हम अपनी बॉडी को anti bacterial and anti viral तरीके से तैयार कर सकते हैं, इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं।
जी। हम्म।
वक्त इतना ही है लेकिन कम वक्त में बहुत अच्छी जानकारी आपने डॉक्टर गुलाब दी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you, thank you, thank you so much.
तो कुल मिलाकर हमें डरना नहीं है, घबराना नहीं है, समझदारी से काम लेना है, सतर्क रहना है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका हमारे साथ जुड़ने के लिए। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
नमस्कार।